दोस्तों नमस्कार, यह है margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों margdarshan एनसीईआरटी श्रृंखला में आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे दसवीं कक्षा के अर्थशास्त्र आर्थिक विकास की समझ का अध्याय एक, जो है विकास। इस अध्याय में आप जानेंगे विकास किसे कहते हैं, विकास का लक्ष्य क्या है, यानी इसमें कौन सी चीज़ें शामिल हैं, राष्ट्रीय विकास क्या है, औसत आय क्या होती है, सार्वजनिक जो है सुविधाएं कौन सी हैं और विकास की धारणीयता या धारणी विकास किसे कहा जाता है। तो आइए शुरू करते हैं आज का अध्याय दसवीं कक्षा के अर्थशास्त्र का अध्याय एक विकास। दोस्तों विकास अथवा प्रगति की धारणा हमेशा से हमारे साथ है। हमारी इच्छा होती है कि हम क्या करना चाहते हैं और अपना जीवन कैसे जीना चाहते हैं। इस तरह हम ये भी विचार रखते हैं कि कोई देश कैसा होना चाहिए, हमें किन अनिवार्य वस्तुओं की आवश्यकता होती है और क्या सभी का जीवन बेहतर हो सकता है, लोग मिलजुल कर कैसे रह सकते हैं और क्या और अधिक समानता हो सकती है। विकास इन सब प्रश्नों पर विचार करने और इन लक्ष्यों को प्राप्त करने के उपायों से जुड़ा है। दोस्तों ये काम बहुत ही जटिल है, यानी विकास के बारे में जानना, विकास को परिभाषित करना बहुत जटिल काम है, लेकिन हम आगे और इसे विस्तार से पढ़ेंगे और ऐसे बहुत से प्रश्नों को उत्तर आपको अर्थशास्त्र में नहीं बल्कि इतिहास और राजनीति विज्ञान में भी मिलेंगे कि किस तरह से विकास होता है और इसका कारण क्या है। इसका कारण ये है कि हम आज जो जीवन जी रहे हैं वो अतीत से या हमारे पुराने समय से प्रभावित है। हम इसे जाने बिना बदलाव की इच्छा नहीं रख सकते और इस तरह हम केवल एक लोकतांत्रिक राजनीतिक प्रक्रिया के द्वारा ही इन आशाओं और संभावनाओं को वास्तविक जीवन में प्राप्त कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर एक कार्टून दिया गया है, मेरे बगैर वे विकास नहीं कर सकते, इस व्यवस्था में मेरा विकास नहीं हो सकता। यहाँ पर देखिए किस तरह से एक व्यक्ति ठेला गाड़ी चलाते हुए और कार और देखिए यातायात के वाहनों के बीच में है, ये कहता है कि मेरे बगैर वे विकास नहीं कर सकते। ऐसे लोग जिनकी जो एक सामान्य परिवार के हैं वो लोग विकास नहीं कर सकते और रिक्शे वाला ये सोचता है कि इस व्यवस्था में मेरा भी विकास नहीं हो सकता है। विकास क्या वादा करता है? दोस्तों हम ये जानने का प्रयास करें कि लोगों के लिए विकास का क्या अर्थ है और उनकी आकांक्षाएं या इच्छाएं क्या हैं। तो इसमें कुछ आप एक चार्ट है उसमें आप देखेंगे कि कुछ व्यक्तियों की श्रेणी होती है, उससे निर्धारित होता है कि उनके लिए विकास का मतलब क्या है। देखिए यहाँ पर एक रिक्शे वाला एक व्यक्ति से कह रहा है कि तुम एक कार चाहते हो और अभी देश की जो स्थिति है उसमें तुम यही आशा कर सकते हो कि काश तुम्हारे पास एक रिक्शा होता। तो किस तरह से विकास के मानक जो हैं अलग-अलग हैं लोगों के लिए। जैसे किसी भूमिहीन ग्रामीण मजदूर के लिए विकास का लक्ष्य जो है काम करने के अधिक दिन और बेहतर मजदूरी हो सकती है। स्थानीय स्कूल उनके बच्चों को उत्तम शिक्षा प्रदान करने में सक्षम हो, कोई उनके साथ भेदभाव न करे और गांव में भी वे नेता बन सकें। तो ये भूमिहीन ग्रामीण मजदूर की विकास के लक्ष्य या उसकी इच्छा है। पंजाब के समृद्ध किसान क्या सोचते हैं? वो कहते हैं कि किसानों को उनकी उपज के लिए ज़्यादा समर्थन मूल्य, मेहनत और सस्ते मजदूरों द्वारा उच्च पारिवारिक आय सुनिश्चित करें ताकि वे अपने बच्चों को विदेश में बसा सकें। ऐसे किसान जो खेती के लिए केवल वर्षा पर निर्भर हैं, वो चाहेंगे कि सिंचाई की सुविधाओं का पर्याप्त विकास हो ताकि वो अधिक से अधिक अन्न उत्पादन कर सकें। भूस्वामी परिवार की एक ग्रामीण महिला ये सोचती है कि उसके घर में आय के अतिरिक्त साधन हो, उसके लिए जो है खेती बाड़ी से जो आय होती है उसको बाजार में बेचकर उससे अतिरिक्त मुनाफा कमाया जाए। इसके अलावा शहर के एक अमीर परिवार का लड़का ये सोचता है कि शहर में उसके पास अपना खुद का मकान हो और उसके पास रोजगार हो ताकि किसी भी चीज़ की उसे कोई कमी न हो। शहर के अमीर परिवार की एक लड़की जैसी सोचती है कि उसे अपने भाई के जैसी आज़ादी मिलती है और वह अपने फैसले खुद कर सकती है, वो अपनी पढ़ाई विदेश में कर सकती है। ये शहर के एक अमीर परिवार के लड़की का विकास का लक्ष्य है। और नर्मदा घाटी का एक आदिवासी ये क्या सोचता है दोस्तों, इसके बारे में हम विस्तार में जानेंगे। दोस्तों, जब आप इस चार्ट को देखते हैं तो सभी लोगों के लिए ये लगता है कि विकास का लक्ष्य या विकास का विचार एक जैसा नहीं है। हर एक अलग-अलग चीज़ें पाना चाहता है हर व्यक्ति। वे ऐसी चीज़ें चाहते हैं जिसके लिए वो उनकी आवश्यकता सबसे महत्वपूर्ण है, यानी जो चीज़ें उनकी आकांक्षाओं और इच्छाओं को पूरा कर सकती हैं वही व्यक्ति वो चाहता है। वास्तव में कई बार दो व्यक्ति या दो गुट ऐसी चीज़ें चाह सकते हैं जिसमें परस्पर विरोध हो। जैसे एक लड़की अपने भाई के समकक्ष आज़ादी और अवसर मिलने और भाई भी घर के कामकाज में हाथ बटाएगा, ये आशा रखती है। हो सकता है कि भाई को ये पसंद न हो। इसी तरह यदि अधिक बिजली पाने के लिए उद्योगपति ज़्यादा बांध चाहते हैं, लेकिन इससे ज़मीन जलमग्न हो सकती है और उन लोगों का जीवन अस्त व्यस्त हो सकता है जो कि बेघर हो सकते हैं, जैसे कि आदिवासी। और नर्मदा जो है सरदार सरोवर बांध की स्थिति अभी हमने कहा कि उसमें भी जो वहाँ के निवासी हैं, जो सरदार सरोवर बांध बनाने से नर्मदा घाटी से विस्थापित हुए थे, उन लोगों का भी मानना था कि इससे उनका जीवन अस्त व्यस्त हो जाएगा, वो बेघर हो जाएंगे और उनके रोजगार के अवसर छिन जाएंगे। तो ऐसे में वो उसका विरोध कर सकते हैं और हो सकता है कि वो अपने खेतों की सिंचाई के लिए केवल छोटे चेक बांध या तालाब पसंद करें।
तो इस तरह से क्या स्पष्ट है दोस्तों, बहुत सामान्य सी चीज़ है कि विकास का जो लक्ष्य है वो अलग-अलग हो सकते हैं और एक के लिए जो विकास है वो दूसरे के लिए विकास नहीं हो सकता है और यहाँ तक कि दूसरे के लिए वो विनाशकारी भी हो सकता है। तो विकास को अलग-अलग पैमानों पे लोगों द्वारा माना जाता है कि उनके लिए विकास का क्या लक्ष्य है। दोस्तों देखिए, विकास में आय और अन्य लक्ष्य किस तरह से शामिल होते हैं। देखिए कि कुछ लोग चाहते हैं कि उनको नियमित काम मिले, बेहतर मजदूरी मिले, अपनी उपज अथवा उत्पादों के लिए अच्छी कीमत मिले, यानी वो ज़्यादा से ज़्यादा इनकम या आय प्राप्त करना चाहते हैं। किसी भी तरह से ज़्यादा आय चाहने के अतिरिक्त लोग बराबरी का व्यवहार, स्वतंत्रता, सुरक्षा और दूसरों से आदर मिलने की भी इच्छा रखते हैं, चाहे समाज में उनकी स्थिति कुछ भी हो। देखिए, वे भेदभाव से अप्रसन्न होते हैं, ये सभी महत्वपूर्ण लक्ष्य हैं। बल्कि कुछ मामलों में ये अधिक आय और अधिक उपभोग से अधिक महत्वपूर्ण हो सकते हैं, क्योंकि जीने के लिए भौतिक चीज़ें ही आवश्यक और पर्याप्त नहीं हो सकती हैं। द्रव्य या कोई वस्तु खरीदी जा सकने वाली भौतिक वस्तुएं एक कारक हैं जिस पर कि हमारा जीवन निर्भर है, लेकिन हमारा बेहतर जीवन ऊपर जो अभौतिक वस्तुएं हैं उन पर भी निर्भर करता है। अभौतिक वस्तुएं जैसे कि समानता और गैर बराबरी का भेदभाव वाली चीज़ें ख़त्म हो, सभी के साथ एक समान व्यवहार और उनके साथ उनकी गरिमा का ध्यान रखा जाए, उनका आदर सम्मान किया जाए। अगर आपको ये बात स्पष्ट नहीं लगती तो अपने जीवन में मित्रों की भूमिका के बारे में ज़रा सोचिए। आपकी उनकी मित्रता की इच्छा हो सकती है। इस तरह और सी बहुत सी चीज़ें हैं जिन्हें आसानी से मापा नहीं जा सकता है, लेकिन हमारे जीवन में उनका बहुत महत्व है। इनकी प्रायः उपेक्षा कर दी जाती है, लेकिन ये निष्कर्ष निकालना गलत होगा कि जिसे मापा नहीं जा सकता वो महत्व नहीं रखता। जो चीज़ें मापी नहीं जा सकती उनका महत्व और भी हो सकता है। यहाँ पर देखिए एक चित्र है, नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर बांध की ऊंचाई में वृद्धि किए जाने के विरुद्ध प्रदर्शन यहाँ पर नर्मदा घाटी के लोगों द्वारा किया जा रहा है, जो बांध की ऊंचाई बढ़ाने से अधिकतर भूभाग के जलमग्न हो जाने से चिंतित हैं। एक और उदाहरण देख लीजिए, अगर आपको कहीं दूर दराज के इलाके में नौकरी मिलती है, इसे स्वीकार करने से पहले आप आय के अतिरिक्त बहुत से कारकों पर विचार करेंगे, जैसे कि आपके परिवार के लिए क्या सुविधाएं उपलब्ध होंगी, काम करने का वातावरण कैसा होगा, सीखने के अवसर क्या हैं। दूसरी नौकरी में यद्यपि आपको वेतन कम मिलता है, लेकिन ये नियमित रोजगार हो सकता है जो आपकी सुरक्षा की भावना को बढ़ाता है। एक अन्य नौकरी अधिक वेतन दे सकती है, लेकिन कार्य की सुरक्षा नहीं दे सकती और हो सकता है कि आपको परिवार के लिए पर्याप्त समय भी न मिले। इससे आपकी सुरक्षा और स्वतंत्रता की भावना कम हो जाएगी। तो ढेर सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें विकास के मापन में या विकास के पैमाने में शामिल हैं।
विकास के लिए लोग मिले जुले लक्ष्यों को देखते हैं और ये सच है कि यदि महिलाएं वेतनभोगी कार्य करती हैं तो घर और समाज में उनका आदर बढ़ता है। फिर भी ये भी सच है कि अगर महिलाओं के लिए आदर है तो घर में उनके कामकाज में ज़्यादा हाथ बटाया जाएगा और घर से बाहर काम करने वाली महिलाओं को अधिक स्वीकार किया जाएगा। सुरक्षित और संरक्षित वातावरण के कारण ज़्यादा महिलाएं विभिन्न प्रकार की नौकरियां या व्यापार कर सकती हैं। इसलिए लोगों के विकास के लक्ष्य केवल बेहतर आय के ही नहीं होते, बल्कि जीवन में अन्य महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में भी होते हैं। दोस्तों, विकास की ये जो विविधतापूर्ण धारा है उसको समझने के बाद आइए जानते हैं राष्ट्रीय विकास या नेशनल Development के बारे में। यदि लोगों के लक्ष्य भिन्न हैं तो उनकी राष्ट्रीय विकास के बारे में धारणा भी अलग होगी। तो देखते हैं भारत में विकास के लिए क्या-क्या चीज़ें शामिल हैं और क्या-क्या चीज़ें की जा सकती हैं। दोस्तों, एक विषय दो देखिए बहुत ही निश्चित है, ये समझना बहुत ही आवश्यक है किसी देश के विकास के विषय में कि विभिन्न लोगों की धारणाएं कैसी हैं, वो भिन्न हैं और परस्पर विरोधी भी हो सकती हैं। लेकिन क्या सभी विचारों को बराबर का महत्व दिया जा सकता है, या यदि परस्पर विरोधी हैं तो निर्णय कैसे लिया जाए, सभी के लिए न्यायपूर्ण और सही राय क्या होगी, हमें ये सोचना होगा। यानी राष्ट्रीय विकास के लिए लोगों की जो सोच है, उनकी आकांक्षाएं हैं, उनकी धारणाएं हैं, वो अलग-अलग हो सकती हैं, परस्पर विरोधी हो सकती हैं। लेकिन इसमें हमें कुछ चीज़ों को लेकर ये चलना चाहिए कि इस विचार से कुछ लोगों को लाभ होगा, कुछ को नहीं, और इन प्रश्नों पर विचार करके हम राष्ट्रीय विकास को समझ सकते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक चित्र दिया गया है दाहिनी ओर। यहाँ पर देखिए इनके लिए विकासात्मक लक्ष्य क्या होंगे। ये मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में रहने वाले लोग हैं। इसके अलावा एक अखबार की रिपोर्ट देखिए, एक जहाज ने 500 टन तहरीले तरल जहरीले अवशेष को एक शहर के खुले कूड़े घर के पास समुद्र में डाल दिया। यह अफ्रीका देश के आइवरी कोस्ट में आबिदजान शहर में हुआ और इन खतरनाक जहरीले अवशेषों से निकलने वाले धुओं से लोगों ने जी मितलाना, चमड़ी पर दरोड़े पड़ना, बेहोश होना, दस्त लगना इत्यादि की शिकायत की। एक महीने के बाद सात लोग मारे गए, बीस अस्पताल में भर्ती हुए और विषाक्तता के कारण छब्बीस हजार लोगों का इलाज किया गया। पेट्रोल और धातुओं से संबंधित एक बहुराष्ट्रीय कंपनी ने आइवरी कोस्ट की एक स्थानीय कंपनी को अपने जहाज से जहरीले पदार्थ फेंकने का ठेका दिया था। तो यहाँ पर देखिए किस तरह से विकास के अलग-अलग पैमाने हो सकते हैं। यदि विकास की धारणा में ही भिन्नता और परस्पर विरोध है तो निश्चित रूप से विकास के तरीकों में भी भिन्नता होती है और इसी प्रकार से हमें विकास के बारे में सोचना भी चाहिए। अब आइए देखते हैं विभिन्न देशों या राज्यों की तुलना कैसे की जाए।
दोस्तों, अगर विकास का अर्थ अलग-अलग हो सकता है तो फिर कुछ देशों को जो विकसित है और अविकसित देश कैसे कहा जा सकता है, तो आइए जानते हैं। जब हम भिन्न-भिन्न चीज़ों की तुलना करते हैं तो उसमें समानता भी होती है, अंतर भी होता है और इनकी तुलना करने के लिए हम कुछ पहलुओं का प्रयोग करते हैं। जैसे किसी कक्षा में जब हम विद्यार्थियों की तुलना करते हैं तो उनके ऊंचाई, स्वास्थ्य, प्रतिभा और रुचि के अनुसार करते हैं। हो सकता है स्वस्थ विद्यार्थी सबसे पढ़ाकू विद्यार्थी न हो, सबसे बुद्धिमान विद्यार्थी हो सकता है मित्रता व्यवहार न रखता हो। तो हम विद्यार्थियों की तुलना कैसे करते हैं? दोस्तों, जो हम मापदंड प्रयोग करेंगे वो तुलना के उद्देश्य पर निर्भर करेगा। जैसे खेल कूद टीम जो है, वाद विवाद टीम, संगीत टीम या पिकनिक टीम के सबके चयन के अलग-अलग मापदंड होते हैं। फिर भी अगर हमें किसी उद्देश्य से किसी कक्षा के विद्यार्थियों की सर्वांगीण प्रगति के बारे में मानक चाहिए तो हमें उसके चुनने का तरीका अलग ढंग से निर्धारित करना होगा। जैसे समानता, हम व्यक्तियों को एक या दो महत्वपूर्ण विशिष्टताएं लेकर उनके आधार पर तुलना करते हैं। तुलना के लिए क्या महत्वपूर्ण विशिष्टताएं चुनी जाएं, इस पर मतभेद हो सकता है। जैसे विद्यार्थियों का मित्रतापूर्ण व्यवहार और सहयोग भावना, उनकी रचनात्मकता या उनके द्वारा प्राप्त अंक। यही बात दोस्तों विकास पर भी लागू होती है। देशों की तुलना करने के लिए उनकी आय सबसे महत्वपूर्ण विशिष्टता समझी जाती है। जिन देशों की आय अधिक है उन्हें कम आय वाले देशों से अधिक विकसित समझा जाता है। ये इस प्रकार देखिए कि अधिक आय का अर्थ है मानवीय आवश्यकताओं की सभी वस्तुओं का अधिक होना। जो भी लोगों की पसंद है, जो उनके पास होना चाहिए, वे उन वस्तुओं को अधिक आय के द्वारा प्राप्त कर पाएंगे। तो इसलिए विकास में राष्ट्रीय आय या अधिक आय ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। एक देश की आय क्या होती है? तो किसी भी देश की आय उस देश के सभी निवासियों की आय है और इससे हमें देश की कुल आय ज्ञात होती है। लेकिन देशों के बीच तुलना करने के लिए कुल आय इतना उपयुक्त मापदंड नहीं है, क्योंकि देशों की जनसंख्या अलग-अलग होती है और कुछ आय की तुलना करने से हमें ये नहीं ज्ञात होगा कि औसत व्यक्ति क्या कमा सकता है, क्योंकि जो है औसत आय की जब हम तुलना करते हैं तो एक देश की कुल आय को कुल जनसंख्या से भाग देकर निकाला जाता है और औसत आय को प्रति व्यक्ति आय भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें एक एक व्यक्ति की औसत आय निकाली जाती है। दोस्तों, वर्ल्ड बैंक की विश्व विकास रिपोर्ट के अनुसार देशों का वर्गीकरण करने में इस मापदंड का प्रयोग किया गया है। वे देश जिनकी 2017 में प्रति व्यक्ति आय बारह हज़ार छप्पन डॉलर यूएस डॉलर प्रतिवर्ष या उससे अधिक है तो वो समृद्ध देश कहे जाएंगे। वो व्यक्ति जिनकी प्रति व्यक्ति आय नौ सौ पंचानवे यूएस डॉलर प्रतिवर्ष या उससे कम है उन्हें निम्न आय वाला देश कहा जाएगा। दोस्तों, भारत मध्य आय वर्ग वाले देशों में आता है क्योंकि उसकी प्रति व्यक्ति आय 1820 यूएस डॉलर प्रतिवर्ष थी 2017 में। दोस्तों, समृद्ध देशों जिनमें मध्य पूर्व के देश और कुछ अन्य छोटे देश शामिल नहीं हैं, इनको आमतौर पर विकसित देश कहा जाता है। औसत आय क्या है? दोस्तों, औसत आय तुलना के लिए उपयोगी है, लेकिन फिर भी इसमें कुछ असमानताएं आती हैं, क्योंकि ये औसत आय सभी व्यक्तियों की आय है, सभी व्यक्तियों की औसत आय है। इसमें होता ये है कि यदि एक व्यक्ति सौ कमाता है, एक दस कमाता है और एक पचास कमाता है, तो तीन व्यक्तियों की औसत आयु एक सौ प्लस दस प्लस पचास और इनमें तीन का भाग देकर औसत आय निकाली जाती है। लेकिन इससे हम इस व्यक्ति, इस चीज़ का सही सही आकलन नहीं कर पाते हैं या इस बात का सही पता हमें नहीं चल पाता है कि व्यक्तियों की आय किस प्रकार से वितरित है, यानी उनको आय उपलब्ध है कि नहीं। यहाँ पर देखिए, गरीब विहीन और अमीर विहीन व्यक्तियों का देश हमने कुर्सियों को बनाया और उनका उपयोग करते हैं। यहाँ पर गरीब और अमीर व्यक्तियों का देश कि हमने कुर्सियों को बनाया और उसने ले लिया। तो देखिए किस तरह से गरीब विहीन अमीर विहीन, यानी ये स्वतंत्रता पर आधारित है, लेकिन ये असमानता पर आधारित है। दोस्तों आइए अब देखते हैं विकास के लिए जो आय और अन्य मापदंड हैं उनके बारे में। व्यक्तिगत आकांक्षाओं और लक्ष्यों को जब आप देखेंगे तो पाएंगे कि कुछ लोग बेहतर आय के बारे में नहीं सोचते, बल्कि वो अपनी सुरक्षा, दूसरों से आदर और समानता का व्यवहार पाना, स्वतंत्रता जैसे लक्ष्यों के बारे में सोचते हैं। और इस प्रकार जब हम किसी देश या क्षेत्र के बारे में सोचते हैं तो औसत आय के अतिरिक्त कुछ अन्य लक्षण भी होते हैं जिनके बारे में सोचना जरूरी है। जैसे ये विशेषताएं क्या हो सकती हैं, इनको हम देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए हरियाणा हरियाणा, केरल और बिहार के आंकड़े दिखाए गए हैं। इसमें प्रति व्यक्ति आय हरियाणा की सर्वाधिक है, केरल की उससे कम और बिहार की बहुत कम है। तो प्रति व्यक्ति आय के आधार पर देखा जाए तो बिहार सबसे पीछे है, हरियाणा आगे है। औसतन हरियाणा में एक व्यक्ति एक वर्ष में एक लाख बासठ हज़ार चौंतीस रुपये कमाता है और बिहार में केवल इकतीस हज़ार चार सौ चौवन रुपये कमाता है। लेकिन अगर विकास के मापने के लिए प्रति व्यक्ति आय का प्रयोग किया जाए, जो तीनों राज्यों में हरियाणा सबसे अधिक, बिहार सबसे कम विकसित माना जाएगा। और यदि हम इन तीनों राज्यों के कुछ और आंकड़ों पर ध्यान दें तो जैसे हरियाणा में शिशु मृत्यु दर एक हज़ार व्यक्तियों के पीछे तैंतीस है, केरल में केवल दस है और बिहार में अड़तीस है। उसी प्रकार हरियाणा की साक्षरता दर बयासी प्रतिशत, केरल की चौरानवे प्रतिशत और बिहार की बासठ प्रतिशत है। और कुल मिलाकर देखा जाए तो जो शिशु मृत्यु दर और साक्षरता दर के हिसाब से भी बिहार सबसे नीचे आता है। तो इसमें हम ये देखते हैं कि केरल में एक हज़ार जीवित पैदा हुए बच्चों में से बारह बच्चे एक वर्ष की आयु तक पहुंचने से पहले मर जाते हैं। लेकिन हरियाणा में ये स्थिति और ख़राब है, वहाँ पर छत्तीस बच्चे और हरियाणा की प्रति व्यक्ति आय केरल से ज़्यादा है। लेकिन माता पिता के लिए आप कितने प्यारे होते हैं, सब लोग कितना प्रसन्न होते हैं जब कोई बच्चा जन्म लेता है। ऐसे माता पिता के बारे में सोचिए जिनके बच्चे पहले जन्मदिन से पहले ही मर जाते हैं, ऐसे माता पिता को कितना दुख महसूस होता होगा। तो ये आंकड़े जो दिखाते हैं, ये आंकड़े हमारी स्वतंत्रता के इतने वर्षों बाद भी हमारे शहर में ऊंची ऊंची इमारतों और ख़रीदारी के शॉपिंग मॉल भरे हुए हैं, लेकिन समस्या शिशु मृत्यु दर पर समाप्त नहीं हो जाती। दोस्तों, बिहार में लगभग आधे बच्चे कक्षा आठवीं के बाद स्कूल नहीं जाते हैं, लेकिन यदि आप बिहार के किसी स्कूल में पढ़ते होते तो आपकी प्रारंभिक कक्षा के लगभग आधे से अधिक बच्चे गायब होते, जिनको स्कूल में पढ़ना चाहिए था वे वहाँ नहीं होते। अगर ये आपके साथ होता तो ये सब आप न पढ़ पाते जो आप पढ़ रहे हैं। अब आइए देखते हैं दोस्तों सार्वजनिक सुविधाओं के बारे में। सार्वजनिक सुविधाएं बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं। हरियाणा में औसत व्यक्ति की आय केरल के औसत व्यक्ति आय से अधिक है और ये आवश्यक नहीं कि जेब में रखा रुपया वे सब वस्तुएं और सेवाएं खरीद सके जिनको आपको एक बेहतर जीवन के लिए आवश्यकता होती है। दोस्तों, नागरिक कुछ भौतिक वस्तुओं और सेवाओं का उपयोग कर सकते हैं, इसके लिए अपने आय में से ये अपने आप में संपूर्ण पर्याप्त सूचक नहीं। जैसे कोई वस्तु आपके लिए प्रदूषण मुक्त वातावरण नहीं खरीद सकता, बिना मिलावट की दवाएं आपको नहीं दिला सकता, जब तक आप ऐसे समुदाय में जाकर नहीं रहने लग जाते जहां ये सुविधाएं पहले से उपलब्ध हैं, तो कोई वस्तु आपको संक्रामक बीमारियों से भी नहीं बचा पाता जब तक आपका पूरा समुदाय उनसे बचाव के लिए कदम नहीं उठाता। और वर्तमान में ये स्थिति और भी सटीक है। कोरोना वायरस महामारी में अगर जो हम देखें दोस्तों, कोविड नाइन्टीन का जो प्रकोप चल रहा है, इसमें हमारे पास खरीदने के लिए, भौतिक वस्तुओं को खरीदने के लिए कितनी ही वस्तुएं हों, लेकिन जब तक इसमें सभी का सहयोग नहीं मिलेगा तो वो सारी वस्तुएं बेकार हैं, क्योंकि हम उनका उपभोग नहीं कर पाएंगे और संक्रमण से बचने के लिए सभी की सामूहिक जिम्मेदारी बनती है। दोस्तों देखिए, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनसे विकास निर्धारित होता है। केरल में शिशु मृत्यु दर कम है क्योंकि वहाँ स्वास्थ्य और शिक्षा की सुविधाएं पर्याप्त मात्रा में हैं और कुछ राज्यों में सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी जो है पी डब्ल्यू एस, जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, वो ठीक प्रकार से कार्य करती है। ऐसे राज्यों में लोगों के स्वास्थ्य और पोषण स्तर में निश्चित रूप से बढ़ोतरी होती है।
दोस्तों, उत्तर प्रदेश में जो अन्य स्थितियां हैं, इन सब स्थितियों में उत्तर प्रदेश में विकास की दर देखा जाए तो बहुत अच्छी नहीं कही जा सकती है। औसत से, राष्ट्रीय औसत से भी ये इसकी स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। यहाँ पर देखिए एक कार्यकलाप है, बॉडी मास इंडेक्स, शरीर द्रव्यमान सूचकांक, इसकी गणना कैसे किया जाए। तो देखिए, सेंटीमीटर में जब हम आप किलोग्राम में व्यक्त भार को ऊंचाई के वर्ग से भाग देते हैं, जो अंक प्राप्त होता है वो बीएमआई या बॉडी मास इंडेक्स कहा जाता है। देखिए, यदि एक विद्यार्थी की बीएमआई दो एसडी से दो एसडी के बीच में है, माइनस दो से दो एसडी के बीच में है, तो उसे सामान्य कहा जाएगा। यदि वह माइनस दो एस डी से अधिक है तो न्यून भारित और उसे अतिरिक्त पोषण की आवश्यकता होगी। जैसे यदि एक विद्यार्थी की आयु चौदह वर्ष आठ माह है और उसकी बी एम आई पंद्रह दशमलव दो है तो वो अल्पपोषित है। और एक विद्यार्थी जिसकी बॉडी मास इंडेक्स अट्ठाईस है और आयु पंद्रह वर्ष छः माह है तो उसको न्यून भारित कहेंगे। तो बस बालकों के खान पान और स्वास्थ्यपरक चीज़ों में जो है उनको आहार देकर, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा की उचित मात्रा देकर उनके बॉडी मास इंडेक्स को सुधारा जा सकता है। आइए जानते हैं दोस्तों, मानव विकास रिपोर्ट या H D I human development report क्या है। दोस्तों, आय का स्तर बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, लेकिन विकास के स्तर का मापन अपर्याप्त इससे है, क्योंकि हम केवल आय के मापन के आधार पर किसी राष्ट्र में विकास का मापन नहीं कर सकते। दोस्तों, कुछ चीज़ों की कम संख्या की आवश्यकता होती है। दोस्तों, स्वास्थ्य और शिक्षा जैसे सूचक, जैसे हमने केरल और हरियाणा की तुलना करने के लिए प्रयोग किए थे, ऐसे सूचकों में से एक है। दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र के जो है संयुक्त राष्ट्र विकास प्रोग्राम द्वारा मानव विकास रिपोर्ट प्रकाशित कर की जाती है और इसमें लोगों के या विभिन्न देशों के शैक्षिक स्तर, उनकी स्वास्थ्य स्थिति और प्रति व्यक्ति आय के आधार पर मानव विकास रिपोर्ट प्रकाशित होता है और उनके आधार पर इसका आकलन किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए, ये पुराना रिपोर्ट है 2017 के लिए। आपको मैं रिकमेंड करूँगा कि आप जो करेंट में मानव विकास रिपोर्ट प्रकाशित हुई है उसमें भारत का यानी इंडिया का दोस्तों जो अन्य इसके पड़ोसी देश हैं जैसे श्रीलंका, म्यांमार, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश और विशेषकर चीन से इसमें मानव विकास की तुलना करिएगा। दोस्तों, एचडीआई का अर्थ जो होता है वो है मानव विकास सूचकांक और जन्म के समय संभावित आयु, उसको व्यक्ति के जन्म के समय औसत आयु कहा जाता है। प्रति व्यक्ति आय की गणना सभी देशों के लिए डॉलर में की जाती है ताकि उसकी आसानी से तुलना की जा सके। दोस्तों, भारत जो है मानव विकास सूचकांक में मध्य यानी बीच वाले देशों में आता है।
न तो ये अधिक उच्च मानव विकास वाले में है और ना ही अधिक निम्न विकास वाले में। दोस्तों देखिए कि ये आश्चर्यजनक नहीं है कि हमारे देश में देखा जाए तो हमारे देश में जो स्थिति बनती है दोस्तों, ये स्थिति ऐसी है कि एक छोटा सा देश श्रीलंका जो है वो हर विषय में भारत से आगे आता है। जैसा कि हम देखते हैं कि बड़े देश में आ, हमारे देश का विश्व में नीचा स्थान है। नेपाल और बांग्लादेश की प्रति व्यक्ति आय भारत की तुलना में कम है, लेकिन वे भारत से आयु संभाव्यता में कहीं भी पीछे नहीं हैं। एचडीआई के आकलन के लिए कई सारे सुधारों का जो है आकलन किया जा सकता है, बहुत से नए घटक जोड़े गए हैं, लेकिन मानव विकास के पहले ये बात ज़रूर कह दी गई है कि विकास महत्वपूर्ण है। एक देश के नागरिकों के साथ क्या हो रहा है, लोगों का स्वास्थ्य, उनका कल्याण सबसे ज़रूरी है। तो सारी चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं विकास के लिए। शिक्षा, स्वास्थ्य और प्रति व्यक्ति आय, इसके आधार पर मानव विकास सूचकांक बनाया जाता है। अगला है दोस्तों विकास की धारणीयता या धारणी विकास, जिसको कि सस्टेनेबल Development कहा जाता है, वो क्या है? विकास को हम जिस भी तरह परिभाषित करें कि मान लें एक विशेष देश काफ़ी विकसित है, हम निश्चित रूप से ये चाहेंगे कि विकास का ये स्तर और ऊंचा हो या कम से कम भावी पीढ़ी के लिए ये स्तर बना रहे। यह स्पष्ट रूप से वांछनीय है, लेकिन बीसवीं सदी के उत्तरार्ध में बहुत से वैज्ञानिक ये चेतावनी देते आ रहे हैं कि विकास का जो वर्तमान प्रकार है ये स्तर धारणीय नहीं है। धारणीय विकास या सस्टेनेबल Development का अर्थ ये है कि जो वर्तमान में संसाधन हैं हम उनका इस प्रकार से प्रयोग करें या मितव्ययितापूर्ण प्रयोग करें कि वो आगे की पीढ़ियों के लिए भी उपलब्ध हो सके। हमने विश्व को अपने पूर्वजों से उत्तराधिकार में प्राप्त नहीं किया है, हमने इसे अपने बच्चों से उधार लिया है। तो दोस्तों यहाँ पर एक उदाहरण देखिए भारत में भूमिगत जल के बारे में कि कई दुनिया के कई भागों में भूमिगत जल की समस्या आई है और भारत के कई भागों में भूमिगत जल के अति उपयोग यानी अति दोहन से बहुत खतरा है। और 300 जिलों में पिछले 20 सालों में पानी के स्तर में 4 मीटर से अधिक की गिरावट आई है और देश का लगभग एक तिहाई भाग भूमिगत जल भंडारों का अतिदोहन कर रहा है। तो 25 वर्षों में अगर जो ऐसे हम देखा जाए तो देश का 60% भाग भूमिगत जल साधन का अत्यधिक उपयोग कर रहा होगा। इसमें पंजाब, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, ये कृषि की दृष्टि से समृद्ध क्षेत्र, मध्य और दक्षिण भारत के चट्टानी पठारों के कुछ क्षेत्र और तेजी से विकसित होती शहरी बस्तियों में भूमिगत जल का अधिक प्रयोग या अतिदोहन किया जाता है। और अतिदोहन जो है ये आगे के लिए बहुत ही हानिकारक है, क्योंकि भूमिगत जल नवीकरणीय साधन का एक उदाहरण है। फसल और पौधों की तरह इन साधनों की पुनः प्रकृति पूर्ति करती है, लेकिन यहाँ हम इन साधनों का यदि अति उपयोग कर सकते हैं।
तो भूमिगत जल का यदि बरसात द्वारा हो रहा पुनः पूर्ति से अधिक प्रयोग किया जाए तो हम इस साधन का अति उपयोग कर रहे होंगे और धीरे-धीरे ये समाप्त हो जाएगा। गैर नवीकरण साधन वो है जो बरसों से प्रयोग के बाद समाप्त हो जाते हैं। इन संसाधनों का धरती पर एक निश्चित भंडार होता है, इनकी पुनः पूर्ति नहीं हो सकती है और कभी-कभी हमें ऐसे नए साधन मिल जाते हैं जिनके बारे में हमें पहले से कोई जानकारी नहीं होती है। जैसे गैर नवीकरणीय साधन जो हैं उसमें जीवाश्म ईंधन के कोयला, पेट्रोलियम आदि आते हैं और नवीकरणीय साधनों में सौर ऊर्जा, विंड एनर्जी ये सभी शामिल होते हैं। दोस्तों, हमें ज़मीन से जो कच्चा तेल निकाल मिलता है वो गैर नवीकरणीय संसाधन है, लेकिन हमें तेल का ऐसा स्रोत मिल सकता है जिसके बारे में हमें पहले से जानकारी न हो, उसको नवीकरणीय साधन कहा जाता है। दोस्तों, कच्चे तेल के भंडार भी जो है समाप्त होने वाले हैं। पर्यावरण में गिरावट के परिणाम जो हैं वो राष्ट्रीय और राज्य सीमाओं का ख्याल नहीं रखते हैं और ऐसा नहीं है कि उत्तर प्रदेश में यदि पर्यावरण का नुकसान होगा तो उसका बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान पर प्रभाव नहीं पड़ेगा, उनका सब जगह प्रभाव पड़ेगा, व्यापक प्रभाव पड़ता है। हम सबका भविष्य इनसे जुड़ा हुआ है। विकास की धारणीयता या सस्टेनेबिलिटी तुलनात्मक स्तर पर ज्ञान का नया क्षेत्र है जिसमें कि वैज्ञानिक, अर्थशास्त्री और दार्शनिक, अन्य सामाजिक वैज्ञानिक मिलजुल कर काम कर रहे हैं ताकि हम एक विकास या एक अच्छे विश्व की कल्पना कर सकें। दोस्तों, विकास या प्रगति का प्रश्न हमेशा चलने वाला प्रश्न है। हर व्यक्ति में हमें व्यक्तिगत स्तर पर और समाज का सदस्य होने के नाते ये प्रश्न पूछने की आवश्यकता है कि हम कहाँ जाना चाहते हैं, हम क्या बनना चाहते हैं और हमारे लक्ष्य क्या हैं, और विकास पर बहस इसीलिए जारी है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो दसवीं कक्षा के अर्थशास्त्र आर्थिक विकास की समझ का पहला अध्याय विकास। इसमें आपने जाना कि विकास के क्या है, इसके प्रमुख मापन के पैमाने क्या हो सकते हैं, इसका कोई एक निश्चित पैमाना नहीं है और विभिन्न लोगों के लिए विकास के भिन्न-भिन्न मानक क्यों होते हैं। इसके अलावा आपने जाना राष्ट्रीय विकास क्या है, औसत आय क्या है और धारणीय विकास या विकास की धारणीयता क्या है। तो वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।